तो दोस्तों यहां पर आप देख रहे हैं Dr. Vigin Kumar को, और आप मेरी इस चनल पर न्यू है तो आप मेरी चनल कर सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप मुझे मेरे टेलिगरां कर सकते हैं, और आप मुझे मेरे बोद प्लांट सर्फेस एंड स्वाइल सर्फेस इस दोनों प्रोसेस को क्या बोलते हैं इवैपो ट्रांस्पारेशन और जो वाटल का लॉसेज हो का किस फ़र में आपका वापर्स के फ़र में होगा तो आप देखोगे जैसे यह है न इवैपो ट्रांस्पारेशन इस दे सम आप एवापो एवापोरेशन और प्लांट ट्रांस्पारेशन फ्राम दे अर्थ लैंड और ओसन सर्फेस टू दे अट्मोस्पियर तो मैंने जो बताया है कि बोथ फ्राम प्लांट एज़र एस फ्रम दे अर्थ तर्फेस और ओशन तो उसको बोलते हैं एवापो ट्रांस्पारेशन इसमें देख रहे होगे ट्रांस्पारेशन प्लस एवापरेशन दोनों कलब टूगेदर है और जो भी हम प्लांट यूज़ करता है मेटा बॉलिक एक्टिविटीज के लिए ठीक है तो कह सकते हो कि टोटल जितना आप सप्लाई करते हो करीबन 99% आपका लॉस हो जाता है इन दे फाम आप इवापो ट्रांस्पारेशन दूसरा जो हम टॉपिक का डिस्क करेंगे वो है पोटेंशियल इवापो ट्रांस्पारेशन पोटेंशियल इवापो ट्रांस्पारेशन क्या है तो आपका मान लिजिए जो आपका जो इन्वार्मेंट है इसकी एक डिमांड होती है और जो usual हमारे evapotranspiration होते हैं यह में भी some favorable condition में हो सकते हैं और में भी some limited condition में हो सकते हैं लेकिन एक environment जो particular environment होता है उसकी एक demand होती है तो suppose उस demand को आप represent करना चाहते हो कितना evapotranspiration है तो उसको बोलते है potential evapotranspiration जैसे आप देखो यहां कह रहा है potential evapotranspiration is a representation of the environmental demand for evapotranspiration evapotranspiration का जो environmental demand है उसको आप represent करते हो कैसे in the form of potential evapotranspiration और कैसे possible हो सकता है and represent the evapotranspiration rate of short green crop especially grasses होती है completely setting the ground of uniform height with adequate water status in the soil profile अगर मान लिजे कोई आपका area है आपने यहां पर optimum moisture maintain कर रखा है और इसमें जो grasses हैं पूरी setting कर रखा है पूरी जो यह आपकी field है यह grass के द्वारा ठकी होई है पूरी ठकी है यह पूरी और at a uniform height means इसकी जो height है grass की वो भी uniform होनी चाहिए तो देख लीजे पानी का कोई limitation नहीं है water का कोई limitation नहीं है और actively आपका पूरा grass covered area है तो जो यहां से water का loss होगा in the form of et उसको क्या बोलेंगे representation of environmental demand क्योंकि यहां पर कोई limitation नहीं है तो जो यहां पर evapotranspiration होगा वो potential maximum होगा तो उसको बोलते है potential evapotranspiration और grasses यूज़ करते हैं ठीक है और US में इसको इसकी जगह पर अलफा अलफा भी यूज़ करते हैं ठीक है अब उसके बाद जो बात करेंगे कि जैसे अब measurement कैसे करोगे measurement of evapotranspiration कैसे करोगे तो इसके लिए कुछ instrument है जैसे मैं यहां पर नाम लूँगा lysi meter होता है उसके द्वारा कर सकते हो दूसरा soil moisture depletion studies के द्वारा कर सकते हो तीसरा et can be measured by evaporation data ठीक है तो और वहां पर क्या है आपको क्राफ का जो कोफिशियंट है वह जानना पड़ेगा क्योंकि आपके पास evaporation rate पता है data तो जैसे अभी हम बात करते हैं पहला जो है आपसे बता दू जिससे आपकी evaporation data कैसे कैसे measure कर सकते हो evaporation data आपको measure करने के लिए कौन-कौन से हैं आपके uswb class a open pen evapometer ठीक है यह तो पहला हो गया और दूसरा कैसे कर सकते हो आप sunken screen evapore meter और थर्ड जो है आपका short अगर आप अगर immediate लेना चाहते हो तो उसके लिए भी आज कल portable evapore meter available है जिसे कर सकते हो तो हम one by one करते हैं जैसे measurement of ET जहां पर आप evaporation और transcription दोनों measure कर सकते हो इसके लिए मैंने बोला था पहला lysimeter तो lysimeter को मैं अगर दिखाऊं तो यह देख सकते हो lysimeter है यहां पर क्या है यह आपका lysimeter होता है यह mimic कर जिए natural field होता है उसमें हम लगा देते हैं और यहां एक machine होती है जिसे आप weighing machine यह weighing machine होती है और यह natural condition में फिल्ड में हम insert करते हैं और जैसे crop field में लगाते हैं वैसे crop यहां भी लगाते हैं तो यह क्या है हम जैसे पानी इसमें apply करेंगे वैसे apply करेंगे तो यहां पर जब पानी हम इसमें apply करते हैं तो यह weight gain होता है ठीक है आज ऐसे लास होता है फिर वह आपको वेट को डिस्प्ले करेगा तो इससे आप मेजर कर सकते हो कि कितना एक इस एरिया से इवैपो ट्रांस्पारेशन हुआ ठीक है सेम क्राप जो हास हास बेंटरी है आप यहां भी यूज करोगे तो इस तरह से लाइसिमीटर होता जिसे आप इवैपो ट्रांस्पारेशन मेजर कर सकते हो और इसके अलामा आप इवैण इसमें यहां पर देख रहे हो कि कुछ सिस्टम होता है आप देख रहे हो न तो यहां आप इसके दोरा लीचिंग भी लीचिंग लॉसेज भी आप अगर चाहते हो तो इस्टिमेट कर सकते हो लाइसिमीटर के दोरा दूसरा जो मैंने बताया था हो है Soil Moisture Deplation Study, अब इसको कैसे करोगे, Soil Moisture Deplation Study के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको Field Capacity Calculate करना पड़ेगा, इसमें से Permanent Wilting Point को Detect करना पड़ेगा, ये भी आपको निकलना पड़ेगा, Then, कितना आपका Depth Soil है, उसको आप Multiply कर दिजिए, Then, Bulk Density जो Soil की है, उसको Apply कर दिजिए, तो आपका जो है ये Deplation Study के द्वारा, इस टू पैरामिटर, Field Capacity और Permanent Wilting Points को, Field Capacity में से Permanent Wilting Point को माइस कर दो, इसको आप Depth आप स्वायल जहां का दितने का आप Interested हो, यहां का आपने Field Capacity और Permanent Wilting Point निकाला है, उसको Multiply कर दो, और Swail की Work Density उसे कर दोगे, तो आपका Deplation पता जालेगा, कितना Moisture Field Capacity पे था और कितना आप Deplet हो गया, तो इससे भी आपका ET Losses आप Calculate कर सकते हो, और दूसरा जो मैंने बोला था, आपका Evaporation Transpiration can be measured by the Evaporation Data, अब इपर Evaporation Data major करने के लिए मैंने बोला था, आपका पहला जो है, 120.7 cm है, आपका Height जो होती है, इसकी 25 cm, और यह आपका 15 cm करीवन Height पर आपको इसको रखना होता है, और इसकी बाहर जो पूरी जो एक Color होता है, यह वो आपका White Color का होता है, ठीक है? और याद रखिएगा, जो Water Level आपको Maintain करना होता है, आपको उपर के रीम से, यहां के रीम से, यह 5 to 7.5 cm नीचे ही Maintain करना होता है, उसी में, तो आप जब इसको फिल्ल में उपर फिल्ल में लग दोगे, तो आपका यहां इस Surface से क्या होगा, कितना Water Loss हुआ, आप उससे बतल लाएगा आपको, Evaporation, कितना हुआ, और यह एक Standard Evaporimeter है, जो कि Most of the Agro Meteorologist यूज़ करते हैं, इसको, ठीक है, उसके बाद जो Second है, जिसके दौरा आप मेजर कर सकते हो, Evaporation Rate आपको दिखा दें, जैसे, वो है Sunken Screen Evaporimeter, और यह होता कैसा है, आपको यहां पर देखो, यह है Sunken Screen Evaporimeter, और एक्शली इसको जो दिया था, उन्होंने सर्मा, और दस्ताने जी ने इसको दिया था, In 1968 में, और यह जो Use होता है, वो Field Condition में Use होता है, For Determining, Evaporation, ठीक है, तो यह Sunken हो गया, उसके बाद जो है, आपका जो मैं थर्ड बात कहता है, वो है Potable Evaporimeter, अगर आपको टेस्ट करना है, Potable Evaporimeter भी आ चुका है, तो आपको यह देखेगा यहाँ पर, यह आपका Potable Evaporimeter है, यहाँ पर से देख सकते हो, यहाँ Filter Paper होगा, और Glass होगे, जिसे Capillary Rise होगा, Water Column होता है, और यहाँ Lower Miniscus है, यहाँ पर Marks लगे होगे, Lower Marks और Upper Marks, और यहाँ पर एक Plate होती होती है, Potable होता है, जिससे आप अपना Evaporation Data calculate कर सकते हो, तो यह तो Different Methods से, जैसे कि आप Evapor Transpiration major कर सकते हो, और Evaporation major कर सकते हो, एक बार मैं आपको recover कर देता हूँ, जो भी मैंने यह बोला, Potable Evaporation, यह Suncane Evaporimeter, और यह जो आपका US Class, जो USW B Class Open Pan Evaporimeter है, इससे क्या Evaporation Rate आप major करते हो, लेकिन जो यहाँ पर मैंने आपको Lysimeters बताया, इससे आपका है, Evapor Transpiration साथ में major कर सकते हो, और इसके साथ साथ आप Leaching Losses भी आप Estimate कर सकते हो, ठीक है, Once again मैं बता दूँ, जो आपका Potential Evapor Transpiration है, यह क्या है, यह Environmental का जो Demand होता है, उसका Representation करता है, मतलब Potential कितना है, from a Particle Area, कितना Maximum Evaporation हो सकता है, वैसा favorable condition हम प्रवाइड करके Estimate करते हैं Potential Evapor Transpiration, और उसमें जो हैं, हम grasses use करते हैं, उनकी height uniform होती है, और optimum soil moisture maintain करते हैं, और जो Evapor Transpiration क्या है, यह sum है, दोनों का Mix है, किसका Evaporation का और Plant Transpiration का, दोनों को Club कर देंगे, तो उसको बोलते हैं, इवैपो Transpiration, तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो का आप लेवल तक help होगा, आप लोगों को, जो confusion है regarding this, इस फ्लियर करने के लिए, और आप लोगोंने कुछ जाना होगा, तो इस वीडियो कैसा था, फीडियो बैक देना, दोस्तों में इसको सहर करना, इस पेज को लाइक करना, और अगर नए हो तो इस चैनल को सबस्क्राइब करना,